सबी बहन भाई को मेरा नवस्ते आज मैं गुलाब का फूल बना के दिखाऊंगी बहुत ही आसान तरीके से जिसमें टाइम बिल्कुल भी नहीं लगेगा और देखने में बहुत अच्छा लगेगा चलिए बनाना सुरू करते हैं देखिए मेरे दो कलर की उनली है इसी से बने सबसे पहले हमको दस चैन बनानी है एक दो तीन चाट पान चेस साथ आठ नव दस तो हमने दस चैन बना ली और इस वाले भंदे को इसी में ऐसे जोड़ देंगे हमारी एक कली बनके त्यार हो गई अब दूसरी वाली भी बनाते हैं इसमें भी दस चैन बनाएंगे कि अब देखिए दो कलिया बनाकर त्यार कर लिए अब तीछी वाली भी ऐसे ही बनाएंगे है कि अब हमारी तीनों के लिए अनके त्यार हो गई है तो देखिए अब हमको क्या करना है अब हमने जो पहली वाली कली बनाई थी उसी में हमको बीस बीस बार डबल क्रोसिया बनाना है दो तीन चार पाँच चे साथ आट नव दस ग्यारा बारा तेरा चोधा पंदरा सोला सत्रा अठारा उनिस और एक बीस तो देखी हमने पहली कली बना कर त्यार कर लिए और इसी तरह इनको भी बनाना है तो देखिए फिर उन्ने बना कर त्यार कर लिए तीनो कली अब उनको क्या करना है अब ये वाली कलीया हमने बनाई है तो इसी में से हमको डाल कर दो दस बार डवल क्रोसिया बनानी है एक दो तीन चार छे साथ आठ नो और एक दस तो देखिए हमने पहली कली में बनाकर त्यार कर ली है दस बार डवल क्रोसिया अब दूसरी वाली में भी दस बार बनानी है डवल क्रोसिया तो देखिए हमने दूसरी वाली कली भी बनाकर त्यार कर ली है तीसरी वाली सेम बैसे ही बनेगी तो देखिए हमने अपनी बनाकर त्यार करनी है और हमारा पूल बनकर त्यार हो गया है तो इस धागा को हम कट कर देंगे काट दिया है तो देखिए कितना संदर लग रहा है आप किसी में भी लगा सकते हैं यह देखने में बहुत अच्छा लगता है और बहुत ही कम सामान से बन जाता है बहुत ही जल्दी अब देखिए कि देखिए दूसरी हुल लेनी है और दो उंगलियां ऐसे करके उसमें लपेटनी है पांच बार उनने लपेट लिया है पांच बार देखिए इससे जाओर भी संदर लगेगा देखिए इसे बनाने में बिलकुल टाइम नहीं लगता है और देखने में यह बहुत अच्छा लगता है हमने बना कर त्यार कर लिया है पना फूल कर दो है